टमाटर के इस संकट की सबसे बड़ी वज़ा बनी है बेहसाब बारिश जिसने आंदप्रदेश और करनाटक में बड़ी तबाही मचाई दोनों राज्यों में भारी बारिश ने 60 से ज़ादा लोगों की जान ले लिए जबकि पानी की तेज धारा में 200 से ज़ादा गाए बहस बह गए और पानी की तेज धारा का ये कहर अब भी थम नहीं रहा आंदप्रदेश के कई लाकों में बाल की वज़े से सडकें डूप गई और पानी पुल के उपर से बहने लगा हिंदू पुरम में तो पुल के उपर बहने वाला पानी अपनी तेज धार में एक बस को ले पर ले गए कुछ ऐसी ही सूरत चित्तूर की बन गई जहां भारी बारिश की वज़े से तमाम तालाब और नदियां उपन पड़ी और इनके खतरे के निशान के पार जाते ही जिला प्रशासन ने 18 गावों को खाली करने को कह दिया लगातार बिगडते हालात को देखते हु यहां मुख्य सडकों के साथ ही महलों में पानी जमा होने से लोगों की मुसीबत बढ़ गई इसकी वज़े भी भारी बारिश बनी एसे में प्रशासन ने शहर में जमा पानी को निकालने के लिए अब तक जितने इंतिजाम कर रखे थे वो सब नाकाफी साबित हुए फिर तो घरों में भसे लोगों की मदद के लिए प्रशासन को राहत बचाव का अभियान चलाना पड़ा सौबात की एक बात है कि दक्षण भारत के राज्यों में तबाही मचाने वाली बारिश और बाढ़ मौसम विज्ञानी के लिए भी पहली बन गई है क्योंकि वहाँ अक्टोबर से दिसंबर तक दक्षण पूर्व मौनसून की बारिश तो हर साल होती है लेकिन इस बार नवंबर के महीने में तमिलनाड, आंधर प्रदेश, केरल और करनाटक में सामानिय से लगबग दो गुना ज़्यादा पानी बरस चुका है और अभी मौसम विभाग ने अलर्ट जारी किया है कि अगले चार-पांच दिन में तमिलनाड, केरल, पुदुचेरी और करनाटक में कई जगा भारी बारिश यानि 24 गंटे में 11-12 सेंटिमिटर और कुछ जगा बहुत भारी यानि 24 गंटों में 20-20 सेंटिमिटर तक चुसक भी